इतना कुछ खा लिया यार, डाइट ख़राब हो गई। Wish you all a very happy Holi. I hope सबने बहुत अच्छे से होली सेलिब्रेट की आज। अगर सेलिब्रेशन की बात करें तो हमारे लिए बिना समोसे, पूरी जलेबी, इनके बिना हमारी सेलिब्रेशन इनकम्प्लीट है। और जब घर में इतना कुछ बनता है तो आप कुछ ना कुछ खा ही लेते हैं। अब हमने खा तो लिया इतना कुछ, बट ये सब सोच के वी गेट स्ट्रेस्ड, हमें टेंशन होती है कि यार डाइट ख़राब कर ली, अब आगे कैसे करेंगे। Since this is the way we celebrate, I think एक दिन के लिए it's okay to join the celebration. Festivities are over और अब टाइम है हमें वो एक्स्ट्रा कंज्यूम्ड कैलोरीज को बर्न करने का, क्योंकि स्ट्रेस लेके तो नहीं होने वाला। We will have to work for it, so we are going to do that. Okay, first is drink a lot of water. आपका जो भी वाटर कंजम्पशन है इंक्रीज इट। अगर आप तीन लीटर पानी पीते हैं तो try to drink four litres of water in a day, क्योंकि ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है। और गर्मियाँ भी आ रही हैं, so water is very very good for your health. Eat simple food. जितना सिंपल खाना आप खा सकते हैं खाइए। आपको ऑयली एंड स्पाइसी अवॉइड करना है। जैसे मैंने दाल चावल खाया, and when I am saying dal chawal, I am not talking about dal fry या दाल मखनी। आपको प्लेन दाल चावल आप खा सकते हैं या फिर दाल रोटी इज़ ऑल्सो ओके। दाल चावल के साथ आप सैलेड भी खा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा है। Third point will be cut on calories. मतलब आप अपना जो भी खाना खाते हैं उसमें से क्वांटिटी थोड़ा सा रिड्यूस कर दीजिए। एग्जाम्पल, अगर आप तीन रोटी खाते हैं तो दो खाइए। That will help you to compensate the extra calories you have consumed during the festivities. Fourth is keep your same exercise routine. उसमें आप कुछ चेंज नहीं करेंगे। एक दिन आपने एक्स्ट्रा कैलोरीज खाई, दैट इज़ ओके, बट अभी आपको सेम प्लान फॉलो करना है। एक्सरसाइज में कोई चेंज नहीं होगा क्योंकि आपको बाकी एक्टिविटीज़ भी करनी है अपने दिन की, and you don't want to be tired for them. उसके साथ साथ अगर आप ज़्यादा करते हैं तो वो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी को भी हार्म करेगा। सो, आपकी एक्सरसाइज रूटीन में कोई चेंज नहीं होगा। Next is don't stress about it. अब आपने खा लिया, खा लिया, ओके, अभी जो प्लान है you have to follow that. क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कुछ लोग स्ट्रेस की वजह से और खाते हैं, वो कहीं ना कहीं जो आपका गोल है वो आपको और उससे पीछे खींच रहा है, and you are not able to reach that. So stress लेने की ज़रूरत नहीं है। We will try to stick to the plan that we have made. Last and most important one, खाना नहीं छोड़ना है। ये सोच के कि आज मैंने बहुत सारा खाया तो मैं दो दिन नहीं खाऊं, खाना छोड़ दूं तो मेरा वो कॉम्पनसेट हो जाएगा। No, you need energy for the day. आपने जो खाया वो ठीक है, बट नाउ आपको वो धीरे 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 कवर करना है। सो इन दैट केस आप क्या करोगे, जैसे मैंने पहले ही बोला है, आप थोड़ा कम खाइए बट खाना नहीं छोड़ना है और आपको अपनी डाइट लेनी है, कम क्वांटिटी में लेनी है, but you don't have to stop eating. Okay, I hope you like the tips that I have shared. अगर आपको अच्छा लगे ना हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मुझे बताना and keep supporting. Thank you so much.